दोस्तों नमस्कार, मैं mohan Thawait m take channel में फिर से एक बार आपका स्वागत करता हूं। जब आप किसी ग्राहक को किसी वस्तु का कीमत बतलाते हैं तो क्या आपका ग्राहक आपसे कहता है क्यों कीमत ज़्यादा लगा रहे हो, लॉकडाउन की वजह से क्यों लूट रहे हो? और दोस्तों अभी हाल ही में कुछ दिन पहले पंकज शर्मा जी ने एक बहुत ही खूबसूरत सा सवाल पूछा था। उनका ये कहना था कि सर, कोई वस्तु हम 100 रुपये में खरीदा करते थे और 120 रुपये में बेचा करते थे, आज मार्केट में उसकी कीमत लगभग 120 से 125 रुपये है और हम उसे 140 रुपये बेचते हैं, तो ग्राहक कहता है लॉकडाउन की वजह से लूट रहे हो। और अगर हम ये कहते हैं ग्राहक से कि ये तो ऊपर से ही बढ़ा हुआ कीमत आ रहा है तो हम क्या करें, तो ग्राहक बहस करने लग जाता है। ऐसे में हमें व्यापार करने में बहुत तकलीफ हो रहा है, आप सुझाव दीजिए हम क्या करें। सेल्समैन या व्यापारी तो अपनी जगह सही हैं, उन्हें तो अपना प्रॉफिट मिल जाता है, परेशानी हमें आता है, आप हमें कोई बेहतर उपाय बतलाइए। तो दोस्तों ये सवाल पंकज शर्मा जी का नहीं है, ये सवाल आज की तारीख में अधिकांश व्यापारी भाइयों का है। तो इसके लिए सबसे पहले मैं पंकज शर्मा जी को धन्यवाद कहना चाहूँगा जिन्होंने ये खूबसूरत सा सवाल पूछा। क्या आपके साथ ऐसा वाकया होता है? तब आपको क्या ग्राहकों पर गुस्सा आता है? उस ग्राहक को आप कैसे हैंडल करते हैं? क्या वो ग्राहक सामान खरीद के आपके शॉप से वापस जाता है, संतुष्ट होकर वापस जाता है? क्या वो ग्राहक खाली हाथ वापस लौट जाता है? अगर आप भी इस तरह के परेशानियों का सामना करते हैं अपने व्यवसाय में, या आप भी इन सवालों का जवाब जानना चाहते हैं तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, एक भी वाक्य मिस मत कीजिएगा। हो सकता है ये आपके व्यवसाय के लिए बहुत ही हेल्पफुल या यूजफुल साबित हो। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, अभी भारत के अधिकांश हिस्सों में लॉकडाउन का दौर चल रहा है, वर्कर्स की कमी है, फैक्ट्री में प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, ट्रांसपोर्टिंग की समस्या है और ऐसे में मार्केट में प्रोडक्ट का शॉर्टेज बनना स्वाभाविक सी बात है, जिसके कारण कुछ लोग कालाबाजारी भी कर रहे हैं। इससे भी बड़ी बात यह है कि लोगों के आमदनी का जरिया बंद हो गया है। एक तरफ आमदनी का जरिया बंद हो जाना और दूसरी तरफ वस्तुओं की कीमत में लगातार वृद्धि होना, तो दर्द तो होता है, हर इंसान को तकलीफ होता है। ऐसे स्थिति में जब लगातार कीमत में वृद्धि हो तो ग्राहक को तकलीफ तो होगा, बहुत कष्ट होगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के ऑल बटन घंटी को जरूर दबा दीजिएगा ऐसे ही यूजफुल टिप्स के लिए। तो आइए आगे बढ़ते हैं। वक्त चाहे लॉकडाउन का हो चाहे सामान्य परिस्थिति का, अगर किसी वस्तु की कीमत में लगातार वृद्धि होता है तो ग्राहक को तकलीफ जरूर होता है, क्योंकि उसके दिमाग में एक कीमत बैठा होता है किसी वस्तु का। खास करके अगर रेगुलर वस्तुओं का कीमत लगातार बढ़ने लग जाए तो उपभोक्ता परेशान हो जाता है। वो उपभोक्ता आप भी हो सकते हैं, मैं भी हो सकता हूं, अदर बिजनेसमैन भी हो सकते हैं, या एक काम करने वाला मजदूर भी हो सकता है। तो आइए आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि जब ग्राहक ऐसी बातें करता है तो उसके पीछे रीज़न क्या होता है, ये हम पहले जानते हैं। जब ग्राहक ऐसा सवाल करता है तो इसके पीछे रीज़न ये होता है, सबसे पहली बात, वो 8 दिन 15 दिन पहले उस वस्तु को खरीदा था तो उस वस्तु का कीमत उसके माइंड पे बैठा रहता है कि इस कीमत पे मिलता है। और दूसरी बात, आज पब्लिक जागरूक हो गया है, वो कई जगह कीमत ट्राई भी करते हैं। तो होता यह है, जब कीमत अस्थिर हो जाता है, कहीं पे कुछ कीमत पे कहीं कुछ कीमत पे वस्तु मिलता है, तो ऐसे पता लगाने वालों को, ऐसे ट्राई करने वाले ग्राहकों को उस पुराने कीमत पे वस्तु मिल भी जाता है। तो इस स्थिति में उनका बहस करना स्वाभाविक सी बात है। और तीसरी बात, आपके जैसा कोई व्यापारी अगर वही प्रोडक्ट बेच रहा है और उसके पास पुरानी खरीदी का वस्तु पड़ा है तो हो सकता है वो पहले वाले कीमत पे बेच रहा हो, और आपका खरीदी अगर करंट में है तो आप नए कीमत पर बेचने के लिए मजबूर भी हो जाते हैं। तो दोस्तों, ऐसे स्थिति में ग्राहक को जवाब क्या दें? तो देखिए, इस विषय में मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि जब भी कोई ग्राहक इस तरह का सवाल करता है, जब भी कोई ग्राहक इस तरह का ओपिनियन देता है, क्यों लूट रहे हो, लॉकडाउन की वजह से आप हमें चूना लगा रहे हैं, क्यों अधिक कीमत लगा रहे हैं, इस तरह के जब वाक्य बोलते हैं और बदले में हम और आप क्या जवाब देते हैं, यही जवाब देते हैं ना कि ऊपर से अगर खरीदी महंगा आया है तो कैसे करें, हम तो वही रेट लगाएंगे जो आज का रेट है, कीमत बढ़ गया है तो हम बढ़े हुए रेट लगाएंगे ही। लेकिन जरा आप गौर कीजिए, ये जो जवाब आपने दिया किस तरीके से दिया, आपने अपनी भाषा में दिया। ग्राहक क्या उस भाषा को समझ पाता है? बहुत कम लोग होते हैं जो इस जवाब को समझ पाते हैं। वो लोग समझ जाते हैं जो आप पर विश्वास करते हैं, वो लोग समझ जाते हैं जो आपके दबाव में होते हैं। लेकिन वो ग्राहक जो कैश पेमेंट पकड़ के हाथ पे चलता है, इस दुकान नहीं तो उस दुकान पे चला जाऊंगा खरीदी के लिए, मुझे उस कीमत पे मिल जाएगा, वो आपकी बात से सहमत नहीं होता। तो ऐसे में आप उसे किस तरह समझाएंगे? आज उस जवाब को देने का बेहतर तरीका समझ लीजिए। तो चलिए हम मान लेते हैं एक ग्राहक आया, आपसे कहता है मैं तो 120 रुपये में ले जाता था, आप 140 रुपये बतला रहे हैं, लॉकडाउन की वजह से आप लूट रहे हैं, और आप कहते हैं कीमत बढ़ गया है। तो ग्राहक मानता नहीं आपकी बात को। अब आप इस सिचुएशन को जरा समझिए। मैं दो उदाहरण के द्वारा इसे आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। आपके घर पे 5 मेहमान आते हैं, आपके परिचित हैं, जिन्हें देखकर आपको खुशी होती है, और उन्हें पनीर का रसा वाला सब्जी पसंद है, लेकिन आपको पनीर का तला हुआ सब्जी अच्छा लगता है। तो आप क्या करेंगे? क्या पनीर का सूखा सब्जी उन्हें खिलाएंगे मेहमान को?
या फिर उन्हें पनीर का रसा वाला सब्जी खिलाएंगे उन्हें, जो उन्हें पसंद है? जाहिर सी बात है, आप उन्हें पनीर का रसा वाला सब्जी खिलाना पसंद करेंगे। क्यों? क्योंकि उन्हें देखकर आपको खुशी हुई है और उनकी सेवा करके आपको और ज़्यादा बेहतर महसूस होगा, तो आप रसा वाला सब्जी खिलाएंगे। तो अगर ग्राहक इस तरह से सवाल करता है तो आप अपनी भाषा में जवाब क्यों दे रहे हैं? ग्राहक को ग्राहक की भाषा में जवाब दीजिए, वो तुरंत समझेगा। चलिए दूसरा उदाहरण बतलाता हूँ, उसके बाद मैं बतलाता हूँ कैसे जवाब देना है। जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं, प्रिस्क्रिप्शन लिखता है डॉक्टर, और जब हम उस प्रिस्क्रिप्शन को देखते हैं तो हमें कुछ समझ में नहीं आता क्या लिखा है, बस उसने तो उठा के घसीट दिया। और उस प्रिस्क्रिप्शन को लेकर जब हम मेडिकल पे जाते हैं तो मेडिकल वाला फटाफट वो दवाइयाँ निकाल के दे देता है। और जब हम मेडिकल से दवा लेकर आते हैं और प्रिस्क्रिप्शन के साथ मैच करते हैं तब पता चलता है डॉक्टर ने क्या लिखा है। तब उसके राइटिंग में वो स्पेलिंग भी हमें समझ में आ जाता है, लेकिन उससे पहले समझ नहीं आता। क्यों? क्योंकि वो उनकी भाषा है, मेडिकल और डॉक्टर ही समझते हैं अधिकांश रूप से। तो मेरे कहने का मतलब ये है दोस्तों, जब ग्राहक ये सवाल करे तो सबसे पहले तो आप ग्राहक को देख लीजिए किस कैटेगरी का है, क्या करता है। अगर आपको ये पता है तो आपके लिए जवाब देना बहुत आसान हो जाएगा। मान लीजिए वो ग्राहक मेरे शॉप में आता है और मुझसे यही सवाल करता है, जब मैं जवाब देता हूँ तो मुझे भी यही बात कहता है, क्यों चूना लगा रहे हो, क्यों लूट रहे हो, लॉकडाउन का क्यों फ़ायदा उठा रहे हो। तो मैं सबसे पहले उस ग्राहक के कैटेगरी को देखता हूँ, वो ग्राहक करता क्या है। अब मुझे मालूम है, जैसे मान लीजिए वो मोटर मैकेनिक है, मोटर वाइंडिंग का कार्य करता है, इलेक्ट्रिकल कार्य करता है। तो मैं उनसे एक सवाल करता हूँ सीधा से कि भाई साहब ये बतलाइए, आप एक पंखे के वाइंडिंग का चार्ज कितना लेते हैं? वो कहता है 300 रुपये। मैं बोलता हूँ बिल्कुल ठीक, और आपके तांबे का रेट क्या है अभी जिससे आप वाइंडिंग करते हैं तांबे तार? तो वो कहता है 500 रुपये। मान लीजिए एग्जाम्पल के, मुझे नहीं मालूम क्या रेट चल रहा है तांबे का, तो अब मान लेते हैं हम 500 रुपये कहता है वो। तो मैं उससे तुरंत कहता हूँ भाई साहब ये बतलाइए, 500 रुपये केजी में अभी तांबे का वायर आ रहा है, अगर इसी का रेट कल की तारीख में 700 रुपये हो जाए तो आप मोटर का वाइंडिंग क्या 300 रुपये में करके देंगे मुझे? वो मैकेनिक बोलता है नहीं, 200 रुपये अगर केजी बढ़ गया तो मुझे तो 50 या 100 रुपये बढ़ाना पड़ेगा। तो मैं बोलता हूँ एग्जैक्ट सही बोले आप, यही बात मेरे साथ है। भाई साहब अब आप ये बताइए, ये दुकान आपका होता, अगर आपकी खरीदी 125 130 रुपये में आती तो ये सामान क्या आप मुझे इस रेट में देते 120 रुपये में? ग्राहक क्या कहेगा आपसे? यही कहेगा ना, नहीं संभव नहीं है। एग्जैक्ट ये बातें यही कहना चाहता हूँ, ग्राहक को उसी के भाषा में समझाइए, वो बहुत आसानी से समझेगा। आप अपनी भाषा में समझाने की कोशिश मत कीजिए। इसके बाद संभावना ये बनता है वो ग्राहक आपसे सवाल नहीं करेगा, बल्कि आपके बताए पैसे देकर के वो सामान खरीद लेगा।
या फिर मान लीजिए कुछ ग्राहक ऐसे होते हैं जो फिर भी मानने को तैयार नहीं होंगे, तो आपके पास अगला विकल्प ये बचता है, आप अपना बिल निकालिए और ईमानदारी से उसे बिल को दिखा दीजिए। अगर आपका खरीदी 125 रुपया है और उस ग्राहक को 140 रुपये देने में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप थोड़ा नीचे आ जाइए, उससे थोड़ा ऊपर ले लीजिए, कंप्रोमाइज़ कर लीजिए, बराबर हो जाएगा, आपका वो ग्राहक वापस नहीं जाएगा। 130 और 135 रुपये अगर दे देता है तो क्या बुरा है। अगर आप उस प्रोडक्ट को 10 पीस क्वांटिटी में खरीदे हुए हैं और 140 रुपये में बेचते हैं तो 2 पीस को अगर 130 रुपये में बेच देंगे तो क्या फ़र्क पड़ता है। एवरेज भी देखेंगे आप तो जहाँ पे आपका 15 रुपये बैठ रहा था वो 12 रुपये तो कम से कम औसत आएगा पर प्रोडक्ट बिक्री। तो क्या आपत्ति है ऐसे ग्राहक को संतुष्ट करने में। तो इस तरह से भी ग्राहक के साथ डील किया जा सकता है। एक और बात, इसके बाद भी हो सकता है कोई ग्राहक कसम खा के आया है कि उसको 120 रुपये में ही खरीदना है और आपका खरीदी भी 120 रुपये है, तब भी आपके पास दो रास्ते बचते हैं। पहला रास्ता यह है कि आप उस ग्राहक को पहले वॉच कीजिए, उसके खरीदारी के संभावना को, उसके भविष्य में खरीदारी के संभावना को पहले गौर कीजिए। क्या वो आपको आगे भी कमाई दे सकता है, क्या वो आपसे अच्छा डील आगे भी कर सकता है। अगर ये संभावना है और ग्राहक जीत पे अड़ा है तो किसी व्यक्ति को कभी कभी रेट टू रेट दे देना भी गलत नहीं होता। और दूसरी बात, अगर आपको लगता है कि वो ग्राहक आपके डील करने योग्य नहीं है, आपके पैसे लटकने वाले हैं, तो बेशक मैं आपसे कहूँगा उस ग्राहक को वापस जाने दीजिए, ज़्यादा अच्छा होगा। और अगर वो वापस जाता है तो दो संभावना बनते हैं, आप अपनी जगह पे वाकई भी सही है और मार्केट में वाकई में 130 से 140 रुपये बिक रहा है तो वो ग्राहक दोबारा लौट के जरूर आएगा आपके पास खरीदारी के लिए। अगर आप 125 की वस्तु को मान लीजिए 130 रुपये में बेच रहे हैं और मार्केट में उसे 135 से 140 रुपये मिल रहा है तो आपके पास वो जरूर दोबारा आएगा। तो इस तरह से अगर आप ग्राहक की बात को समझें और अगर आप उन्हें हैंडल करने का बेहतर तरीका इस्तेमाल करें तो मैं नहीं समझता कि आपके वो ग्राहक वापस जाएंगे। अगर आज की तारीख में 10 में से 3 या 4 ग्राहक को आप संतुष्ट कर पाते हैं तो इस तरह से अगर आप कस्टमर को हैंडल करेंगे तो 10 में से 7 से 8 ग्राहक को कम से कम आप संतुष्ट करके वापस भेज सकते हैं। अगर आपके पास भी बिजनेस प्रॉब्लम से संबंधित ऐसा ही कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। साथ ही इस वीडियो को एक लाइक अवश्य करें। अपने खास मित्र, रिश्तेदार या दोस्तों को ये वीडियो अवश्य शेयर करें, क्योंकि हो सकता है बदले में वो भी आपको कोई ऐसा वीडियो शेयर करें जो आपके लिए महत्वपूर्ण हो या जिसकी आपको तलाश हो। और दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट बॉक्स में अपनी राय अवश्य दें। जय हिंद, वंदे मातरम।